नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए video में। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप T800 ultra smart watch में अपना photo kaise laga sakte hain, smartwatch का जो watch face है उसको आप कैसे change कर सकते हैं। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा और video पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, बात करें smartwatch में photo लगाने की, तो सबसे पहले आपको अपने smartwatch को फ़ोन से कनेक्ट करना पड़ेगा, तभी यहाँ पे आप photo लगा पाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अपने smartwatch को आप फ़ोन से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, उसके सारे फीचर्स का यूज कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी video बना चुका हूँ। तो video का लिंक मैं आई बटन पे दे दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से आप क्लिक करके आसानी से देख सकते हैं। उस, उस video में फ्रेंड्स मैं smartwatch के सारे फीचर्स और ऐप के सारे फीचर्स जैसे कैमरा सेटिंग, कॉन्टैक्ट सेटिंग, सारे settings step by step cover किया है मैंने, ठीक है। तो video को जाके जरूर देखिएगा और video देखने के बाद फ्रेंड्स आप आसानी से अपने smartwatch को अपने फोन से कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं अब आपको photo लगाना बता देता हूं। तो ये रहा मेरा मोबाइल। तो ये जो smartwatch है फ्रेंड्स hiwatch pro app से कनेक्ट होता है। तो चलिए ऐप को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको सिंपली सेट पे क्लिक कर लेना है। सेट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको चेक कर लेना है कि जो आपका smartwatch है आपके फोन से कनेक्ट है कि नहीं, ऐप से कनेक्ट है कि नहीं। तो यहाँ पे शो करेगा कि कनेक्ट है कि डिसकनेक्ट है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो smartwatch है कनेक्ट है, यहाँ पे T800 ultra smart watch लिख रहा है। और यहाँ पे अपने smartwatch में भी आप देख सकते हैं कि जो आपका smartwatch है यहाँ पे कनेक्ट है, देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे कनेक्ट है ये। तो फ्रेंड्स बात करें photo लगाने की, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि डायल सेटिंग का यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख जाएगा। सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें से आप कोई सा भी watch face आसानी से change कर पाएंगे, कोई आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। जैसा फ्रेंड्स मैं ये watch face अपने smartwatch में लगाना चाहता हूँ तो इस पे सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गॉट it का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे गॉट it पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है, तो यहाँ पे जो डायल इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा तो ये जो watch face है फ्रेंड्स आपके smartwatch में शो करने लगेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं आप जो अपडेट है वो सक्सेसफुल हो गया है और आपका smartwatch एक बार बंद होकर चालू होगा और जो आपका watch face है आपके smartwatch में शो करने लगेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपको पसंद आ रहा है वो लगा सकते हैं, आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे बहुत सारे क्वालिटी के आपको डायल मिल जाते हैं, मैकेनिकल डायल मिल जाते हैं, स्पेस वाले भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर किसी पे भी क्लिक कीजिएगा तो बहुत सारा उसके रिलेटेड यहाँ पे watch face आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा स्पेस रिलेटेड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ से आप जो चाहे लगा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि अपना photo यहाँ पे कैसे लगा सकते हैं, ठीक है। तो आपको सबसे नीचे चले जाना है। सबसे नीचे आपको कस्टम डायल का ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो कस्टम डायल पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने बहुत सारा डायल यहाँ पे खुल के आ जाएगा। तो इसमें से अगर आपको कोई पसंद आ रहा है तो लगा सकते हैं, आपको यहाँ पे कोई भी PROBLEM नहीं आएगी। जैसे मेरे को ये पसंद आ रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए ये यहाँ पे शो करने लग गया है, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम नहीं शो कर रहा है, तो टाइम के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, तो टाइम यहाँ पे शो करने लग जाएगा, ठीक है, कि आप कहाँ टाइम चाहते हैं, नीचे चाहते हैं, ऊपर चाहते हैं, जहाँ चाहते हैं। तो ऊपर क्लिक कर दीजिएगा तो ऊपर टाइम शो करेगा यहाँ से, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको अपना टाइम पहले सबसे पहले यहाँ पे सेट कर लेना है, ठीक है। तो यही अगर wallpaper आपको पसंद है तो यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिएगा तो यही wallpaper लग जाएगा। लेकिन आपको अपना photo लगाना है तो यहाँ पे सिलेक्ट इमेज का ऑप्शन मिलेगा बगल में, ठीक है। सिलेक्ट इमेज पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपने photo को गैलरी को अलाउ कर दीजिए, तो हम यहाँ पे अलाउ कर देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स आपकी जो गैलरी है आपके फ़ोन में खुल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आप जो photo लगाना चाहते हैं आसानी से लगा सकते हैं। तो यहाँ से मैं एक photo यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये photo मैंने सिलेक्ट कर लिया है, ठीक है फ्रेंड्स। photo को सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, एडजस्ट कर लिया है हमने। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे टिक पे सिंपली क्लिक कर देना है, तो ये जो photo आपका यहाँ पे शो करने लग जाएगा। अब इसका भी टाइम अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं, आगे पीछे ऊपर नीचे, ठीक है। ये सब सेट कर लेने के बाद आपको सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे हम इंस्टॉल पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको गॉट it का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली हम गॉट it पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है यहाँ पे फिर से स्टार्ट हो जाएगा। कुछ ही समय में ये जो हमारा photo है हमारे स्मार्ट वॉच में शो करने लग जाएगा। यहाँ पे 93% हो गया है और ये पूरा होने ही वाला है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखते हैं कि कैसा शो करता है अपना photo. तो यहाँ पे फ्रेंड्स सक्सेसफुल हो गया है, अपडेट सक्सेसफुल। और एक बार ये जो स्मार्ट वॉच है बंद होके चालू होगा और कुछ इस तरीके से जो है photo हमारा शो करने लग गया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा यहाँ पे जो क्वालिटी है इसका बहुत अच्छा यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से फ्रेंड्स बहुत ही आसानी से अपना photo आप अपने स्मार्ट वॉच में लगा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये video आपको पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई तो video को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो आप कॉमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं इस video को देखने के बाद भी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।